Hello everyone, welcome to my channel Ritz Cooking. Friends, आपने Modak तो बहुत तरह के खाए होंगे। आज मैं बना रही हूँ Rasmalai Modak. ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होते हैं और बहुत ही जल्दी से बन जाते हैं। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं। यहाँ पे हमने लिया है 100 ग्राम पनीर। ये पनीर हमने घर पे ही बनाया है। अगर आप बाहर से ला रहे हैं तो उसको ग्रेट कर लीजिए या छोटे-छोटे टुकड़े में कट कर लीजिए और ग्राइंडर जार में डाल के इसको एक मिनट तक चलाएंगे। इसको बहुत ज़्यादा नहीं चलाना है, एक मिनट तक चलाना है। ये देखिए, ये हमने एक मिनट तक चला लिया है। अब हम लेंगे कढ़ाई, इसमें डालेंगे आधा कप फुल फैट मिल्क। यहाँ पर हमने गैस का फ्लेम ऑन नहीं रखा है, ये ध्यान रखिएगा। पहले नीचे ही हम सब चीज़ों को मिक्स करेंगे। यहाँ पर एक कप लिया है मिल्क पाउडर, इसको मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम ऑन नहीं करना है, पहले सारी चीज़ों को हम नीचे ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे, फिर उसके बाद हम इसको गैस पे रखेंगे। ये आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम, ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहे। अब इसमें डालेंगे वन फोर्थ कप चीनी, यानी कि खाने वाले जो चम्मच होते हैं वो चार चम्मच है। आप चीनी को कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने टेस्ट के हिसाब से। वन फोर्थ कप हमने चीनी ली है, इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब पनीर ले लेंगे जिसको हमने ग्राइंडर जार में चलाया था। यहाँ पर हमने केसर को आधा घंटा पहले गुनगुने दूध में भिगो दिया था ताकि इसका कलर एकदम अच्छा सा आ जाए। अगर आप केसर नहीं डालना चाहते, फूड कलर डालना चाहते तो वो डाल दीजिए, नहीं तो आप वाइट भी रख सकते हैं। यहाँ पर हमने पिस्ता लिया है, इसको हमने ग्राइंडर जार में एक मिनट के लिए चला लिया था। आप चाहें तो इसको कट करके भी डाल सकते हैं। इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि कोई भी लम्स ना रहे। अभी तक हमने गैस का फ्लेम ऑन नहीं किया है, पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे, उसके बाद इसको हम गैस पे रखेंगे। ये बहुत ही जल्दी से बन जाते हैं Modak और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब हम इसको गैस पे रख देंगे। सब चीज़ें मिक्स हो गई है। गैस का फ्लेम हमने मीडियम टू हाई रखा है और इसको लगातार चलाते रहेंगे, नहीं तो ये नीचे चिपक जाएगा। मीडियम ही रखिए आप गैस का फ्लेम और इसको लगातार चलाएंगे ताकि, और जब तक चलाएंगे जब तक कि एकदम ठीक ना हो जाए। यहाँ पर हम इलायची पाउडर डाल रही हूँ। आपको अगर पसंद है इलायची का फ्लेवर तो आप डाल लीजिए, नहीं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। ये देखिए ठीक होना चालू हो गया है। इसको हमको अच्छे से ठीक कर लेना है लगातार चलाते हुए। यही है कि आप गणपति जी के लिए भोग बना रहे हैं, बहुत ही प्यार से बनाइए और बहुत ही पेशेंस के साथ बनाइए, वैसे बहुत जल्दी बन जाते हैं। ये देखिए ठीक हो गया है। इसको थोड़ा सा ठीक और करेंगे हम, एकदम अच्छे से Modak बनने जैसा हो जाएगा। ये देखिए Modak खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। ये देखिए, ये अब बहुत अच्छे से ठीक हो गया है। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसको हम ठंडा होने देंगे। उसके बाद ही हम Modak बनाएंगे। यहाँ पर हमने Modak बनाने का वो ले लिया है। अब इसके अंदर हम ग्रीस कर देंगे घी से। एक ही बार इसको ग्रीस करना होता है, फिर उसके बाद नहीं करना होता है। इसको एक ही बार हम अच्छे से घी से ग्रीस कर लेंगे और ये भी हमारा ठंडा हो गया है। अब इसमें हम डाल देंगे इसको, थोड़ा सा प्रेस कर देंगे। आप इसको लड्डू के फॉर्म में भी बना सकते हैं और हाथ से भी Modak बना सकते हैं, जैसे भी आपको पसंद हो उस तरीके से बना लीजिए। इसको अच्छे से प्रेस कर लेंगे और इसको अब हम बंद कर लेंगे और जो एक्स्ट्रा होगा वो निकाल लेंगे इस तरीके से स्पून की हेल्प से। और नीचे से भी हमको थोड़ा कम लग रहा है, इसमें थोड़ा सा और डालेंगे और प्रेस कर लेंगे ताकि अच्छे से इसकी शेप आ जाए। ये देखिए अच्छे से हो चुका है। अब इसको हम खोल लेते हैं और आप देख सकते हैं ये कितना अच्छा लग रहा है। ये Modak बनके तैयार हो गया है। ये देखिए, आप ये Modak ज़रूर बनाइएगा, ये बहुत ही जल्दी बन जाते हैं और बहुत ही आसान है। अब इसमें हम थोड़ा सा केसर लगा लेंगे और पिस्ता से गार्निश कर देंगे और ये हमारे Modak अच्छे से बनके तैयार हो गए हैं। ये देखिए, ये Modak बनके तैयार हो गए हैं। आप इसको ज़रूर बनाइए और खाइए।
अगर आपको इसी तरह नई नई रेसिपी सीखनी है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। Thank you.